नमस्कार दोस्तों एक पर फिर से आप सबी दोस्तों का आपके अपनी यूटूब चैनल इवाएंट फीडिपी पर बहुत बहुत सौगत है दोस्तों आज जो दिन पर की फटा फट बड़ी खबरे मुक्त समचार खामने बिकल के आ रहे हैं दोस्तों इक एक करके चलेंगे त दोस्तों और कमेंट बॉक्स में अपनी राए जरूर बता सकते हैं कि आप लोगों के अनुसार क्या तीनों ही विवादित करसी कानून रत होले चाहिए या फिर नहीं दरासा दोस्तों पहली बड़ी खबर ज़ा लेते हैं किसानों के समर्थन में खुलकर के सामने आएं जेजेपी के कई विधायक हरियाना में बीजेपी की खटर सरकार की बढ़ सकती हैं उसके लिए यहां दोस्तों आपनों को बताते चले किसान आंदोलन को लेगर के हर्याना में बीजेपी सरकार के सहयोगी जननायक जनता पार्टी यानी की जेजेपी से भी अब आवाज उखने लगी है पार्टी के विधाय किसानों के समर्थन में सामने आने लगे हैं तो वही उपमुख् प्रक्तरी दुस्यंत चोटाला इस पूरे मामले पर अभी तक चुपी साधे हुए है जेजबी पार्टी की नेताओं के खिसानों के समर्थन में आने से बीजेपी की राज में मुस्किले यहाँ पर काफी बढ़ सकती है क्योंकि बीजेपी की सरकार यहाँ पर जेजेपी के व आप लोगों को दोस्तों बताते चले, पत्रकारिता के मुझ सिधानतों को भुला करके, आज के दौर में कई पत्रकार की जी हजूरी में जुटे हुए हैं, इस वक्त देश में चल रहे किसान आंदलन के मुद्जे पर कई न्यूस चैनलों के दौरा इसे बदनाम करने की कोसि किसानों को MSP देने से सरकारी खजाने पर बोज बढ़ सकता है। अपने नियूसों में रूबीका लियाकत ने MSP के कतिद फायदे और नुक्सान बताकर कि किसानों की मांगों को बेवज़ है बताने की कोसिस की है। रूबीका लियाकत ने हर बार कितरह मोधी सरकार का कुड़ जाए या उन फसलों के दाफ पहले से ही तैब हो जाएं तो फिर तेज की अर्थवबस्ता कैसे चलेगी इस पूरे मामले में पत्रकार रोहिडी सिंग ने इस रिपोर्ट का हवाला देते हुए रोबी का लियाकत पर निसान साधा है उन्होंने लिखा है कि जब पत्रकार सरका के द्वारा लिखी गई प्रेस रिलीज पढ़कर सुनाने लगे तब लोग तंतर काफी कमजूर होना लाजमी है यहां रोबी का लियाकत बता रही है कि किसानों को MSP देने से अर्थवबस्ता की कमा तूट जाएगी पत्रकारिता के भेस में बैठे पार्टी प्रवक्ताओ को पहचानी है दोस्तों देख सकते हैं एक पर फिर से दलाल गोधी मीडिया सामने निकल की आई है मोधी सरकार के बचाओं में और यहां पर लगातार गोधी मीडिया की तरफ से किसान आंदोलन को बदनाम करने की कोसिस की जा रही है एक तरफ नरेंदर मोधी अपने मित्रो का लागो करोनों का करजा माफ करते हैं आठ हजार के हवाई जाहज में चलते हैं तब अर्थविवस्ता की बाफ नहीं होती है लेकिन अगर किसान MSP मांगता है तो ये गोधी मीडिया के पतरगार कहते हैं कि अर्थविवस्ता की कमर तूट जाएगी अगर मोधी सरकार ने क किसानों को MSP दी और रही बात अर्थवस्ता की तो वो तो पूरी तरीके से पहले ही तबाहा हो चुकी है मोदी राज में दोस्तो इस कबर पे आप लोगों की क्या राय है जरूर बता सकते हैं कमिट बॉक्स में इसके साथ ही दोस्तो आईए एक और बड़ी अपडेट जा ले है तो वहीं पंज्या में भाजपा को लगतार छटके मिल रहे हैं यहां भाजपा को उस समय बड़ा छटका लगा जब पार्टी के मंडल परधान हरिंदर ची सिंग ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया पार्टी के चिला परधान विनूत कुमार को भेजे लिखित इस्त योग देने का भी यहां पर भरोसा दिया है और उन्होंने कहा है कि वो यहां पर अब किसानों के साथ हैं और मोधी सरकार को यह बिल यहां पर वापस लेने ही पड़ेंगे इसके साथ ही दोस्तों एक और बड़ी अपडेट जान लेते हैं एंडिये में भी उठे हैं बगाबत के सुर जेडियू के निता ने हार के लिए बीजेपी और लजेपी को ठैराया है जिम्मेदार आप लोगों को दोस्तों बताते चलें बिहार के सियम नितिस कुमार ने चेडियू के हारे हुए प्रत्यासी उसंग चुनाओं में कम सीटे आने की समिछा की है अब इसको लेकर के बिहार में सियासत भी खूफ हो रही है पूर्व मंतरी जै कुमार सिंग ने चुनाओं में हार के लिए बीजेपी और लजेपी को बहुत हद तक हार के लिए चिपेदार ठैराय है जै कुमार सिंग निकाहे की चुनाओं में लूजबा और भाजपा का अंतर बताने में नाकाम रहे बाजपा नेताओं की और से लजेपी को लेकर के साफ मैसेज नहीं दिया गया भरम की बिरह से ज्यादत और नेता निकल के आ रही है राजिस्थान के सियम असुक कहलूत ने साधा मोधी सरकार पर निसाना कहा किसानों की अंदेखी नहीं होनी चाहिए आप लोगों को दोस्तों बताते चले राजिस्थान के मुक्यमंत्री असुक कहलूत ने आज एंडिये सरकार के काम करने के तरीके पर न जियां उडाती हैं लोक तंदर में समवाद सबसे जरूरी है लेकिन नए करहसी कानूनों पर केंदर सरकार ने राजिस सरकारों और किसांट संगठनों से कोई भी बात जीत नहीं की सिर्फ अपने मित्रों का है यहां पर फायदा सोचा मोदी सरकार ने यहां पर राजिस्तान क मुख्यमंत्री असुग गैलूत ने केंदर की मोदी सरकार को लिया है निसाने पर इस पीच एक और बड़ी ख़बर दोस्तों सामने निकल के आ रही है किसान आंदोलन अमेरिका के कई सांसदों ने सिखों ने भारत में परदर्शन कर रहे किसानों का दिया है साथ हाँ लोगों को दोस्तों बताते चले अमेरिका के कई सांसतों और सिक्ष समुदाय की प्रमुक हस्तियों ने भारत में नएक रसी कानूलों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसानों का समर्दन किया है और उन्हें सांतिकूर्ण तरीके से प्रदर्शन करने की अनुवती देनी का यहाँ पर अनुरोद किया है केंदर की मूदी सरकार से भारत में पच्जाब, हरियाना और कुछ अन्य राज्यों की हजारों किसान केंदर के तीन नएक रसी कानूलों के विरोध में 26 नवंबर से दिल्ली की अलग-अलग सीमाव पर लगतार प्रदर्शन कर रही है और इस समय मूदी सरकार बैक फूट पर ही नजर आ रही है क्योंकि लगतार देश भर के किसानों को अलग-अलग समुदायों, अलग-अलग हस्तियों से यहाँ पर जबर्दस तरीके से समर्थन प्राप्त हो रहा है विपच्ची दल भी यहाँ पर पूरी तरीके से किसानों के समर्थन में ही नजर आ रही है और मूदी सरकार यहाँ पर चौध दरफा घिर चुगी है तो भाई दोस्तों एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चले किसानों के समर्थन में लुधियाना के वैक्यानिक ने राश्ट्रिय पुरुषकार लेने से किया साफ इनकार कहा मेरा जमीर इजाजत नहीं दे रहा है आप लोगों को दोस्तों बताते चले मोधी सरकार के नए क्रसी कालूरों का विरोध कर रहे किसानों का समर्थन करने वालों की फहरिस्त में अब वैग्यानिकों के नाम भी यहाँ पर जुड़ रहे हैं लुधियाना के वैग्यानिक डॉक्टर वरिंदर पाल सिंग ने किसान आंदोलन कर समर्थन करते हुए मोधी सरकार के मंतरी से राश्ट्रिया पुरुसकार लेने से मना कर दिया है यहां आप लोगों को बताते चले पंजाब एग्रिकल्चर यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल सॉयल कैमिस्ट डॉक्टर वरिंदर पाल सिंग को पौधों के पोशट के छेत्र में किया गया सर्बसेश्ट कारियों के लिए केंदरिया रासाइनिक एम उर्वरक मंतरी के दौरा सौन पदक और सौन जैनती पुरुसकार से समानित किया जाना था उन्हें जब इसके लिए स्टेज पर बुलाया गया तो उन्होंने किसानों का समर्थन करते हुए इस पुरुसकार को लेने से यहां पर साफ इनकार कर दिया जिसके बाद यहां पर देख सकते हैं कि यहां प पतियों के हाथ में हो जिसे लूट कर वो विदेश भाग जाएं आप लोगों को दोस्तों बताते चलें मोधी सरकार चाहती है कि खेती का बाचार पूजी पतियों के हाथ में हो वही पूजी पती जिनमें से कई देश के बैंक लूट कर विदेश भाग गए हैं बीजेपी सरक सपना देख रही है कि भगोडे और लुटेरे पूझी पती मिलकर के देश चलाएंगे इसी सपने के तहट हवाई अटे रेलवे श्टेशन बसटे और राश्ट्रिय कमपनियां देश के चंद अमीरों को बेची जा रही है लगातार किसान आज जो मांग कर रहे हैं उसमें नय कुछ भी नहीं है ये मांग बरसों पुरानी है नया सिर्फ इतना है कि मौझूदा सरकार ने नय कानूर बना करके किसानों की मुसीबत और बढ़ाने का इंतजाम कर दिया है इसने फसलों की उपजर बेचने की सुलभ विवस्ता करने फसलों की उचित मूले दिलवाने खेत इसे घाटे को कम करने की जगाए उसे पूंजी पतियों के हाथ बेचने का कानून बना डाला है बीजेबी सत्ता में ये कहकर के आई थी कि 70 साल में जो गड़बरी हुई है उसे हम ठीक करेंगे लेकिन उसने ठीक तो कुछ नहीं किया सिर्फ बिगाड़ा ही है जैसे मनमोहन सरकार ने जनता के हाथ में RTI का अधिकार दिया था इसने उस कानून को ही कमजूर कर दिया है जैसे देश की अर्थवेपस्ता की रीड माने जाने वाले छोटे और मजहौले उत्योगों को नोट बंदी के जरिए ड़हा दिया गया और GDP को माइनस में पहुँचा दिया इसी नाय कानून में काला बाचारी पर से प्रतिवंद हटा लिया गया है जिसका मतलब है कि पूझी पतियों को काला बाचारी करने और महेंगारी बढ़ा कर जनता की जेव गाटने का अधिकार भी मिल गया है वहां किसाम से 10 रुपए के आलू खरी देगा और 50 या 100 रुपए मे भी बेचेगा तो उस पर नियंतरण का कोई भी कानून नहीं है मोधी सरकार चाहती है कि पूरे देश पर नियंतरण उसके कुछ मित्रों का ही हो सरकार चाहती है कि वहां मेडिकल, सिच्छा, खेती, परिवहान, हर सक्टर को पूझी पतियों को ही बेच दे, पूझी पति द आपका भी आंदोलन है यहाँ पर दोस्तों बड़ी खबर सामने निकल के आई है अगर आप लोग भी किसान आंदोलन का जबर्दस तरीके से समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन जब दर्च करवाई यह इस बीच एक और बड़ी खबर जान लेते अपने तरीके से विरोध परदर्शन किया कोई धरने पर बैठा तो किसी ने मोधी सरकार के किलास नारे बाजिकर अपना विरोध यहाँ पर जटाया है इस बीच सोसल वीडिया पर किसानों का एक वीडियो वारल हो रहा है जिसमें कई किसान भैंस के आगे बीन बजा करके विरोध परदर्शन कर रहे हैं ये यूटी गेट पर बैठे किसानों के धरना हिस्तल का वीडियो बताया जा रहा है दोस्तो आज की तमाम बहुत बड़ी खबरे थी जो आप लोगो ने चानी है यूए एंड वीडिवी भार वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को ला बहुत भंड़िवाद